हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका जस्ट फोकस आईएएस में। मेरा नाम है ललिता आनंद। हम लोग पढ़ रहे थे Ancient History of India, जिसमें लास्ट क्लास तक हमने ऋग्वैदिक कालीन संस्कृति की बात की थी। आज हम पढ़ रहे हैं वैदिक संस्कृति की आखिरी क्लास। आज हम पढ़ेंगे उत्तर वैदिक कालीन संस्कृति के बारे में, सूत्र काल के बारे में और महाकाव्य काल के बारे में। ठीक है, तो उत्तर वैदिक कालीन जब हम संस्कृति पढ़ते हैं, जब हम उनका राजनीतिक जीवन देखते हैं, तो बात क्या है कि ऋग्वैदिक कालीन जो हमने बात की थी कि सबसे प्राचीन संस्था थी विदथ। ठीक है, तो उत्तर वैदिक काल में विदथ जो है ये सर्वप्रथम समाप्त हो गई थी, पहली बात तो ये। ठीक है, दूसरी बात हमें क्या मिलती है, हमें ऐत्रेय ब्राह्मण और शतपथ ब्राह्मण, इनमें जो उल्लेख है, जो फैक्ट इनमें उल्लेख जो हैं, वो चीजें हमें याद रखनी है। ठीक है, तो राजा की उत्पत्ति का जो सिद्धांत है ये सबसे पहले ऐत्रेय ब्राह्मण में मिलता है और ये फैक्ट आपको याद रखना है। ठीक है, फिर क्या हुआ कि धीरे-धीरे अधिकारों में वृद्धि हुई, जैसे जैसे टाइम बीतता गया तो राजा के अधिकारों में वृद्धि हुई, जिसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि जो अलग-अलग दिशाओं के राजा थे वो अलग-अलग नाम से जाने जाने लगे। ठीक है, जैसे जो मध्य देश में होता था वो राजा कहलाता था। ये एक डायग्राम से आप समझिए कि मध्य देश में जो है वो राजा कहलाएगा। ठीक है, जो पूर्व में है वो सम्राट कहलाया, वहीं जो पश्चिम में है वो स्वराट कहलाया। ठीक है, उत्तर की ओर जब गए तो वो विराट कहलाया और जब दक्षिण की तरफ गए तो वो भोज कहलाने लगा। ठीक है, तो ये थे जो चारों दिशाओं में कहे जाने लगे। लेकिन जो राजा चारों दिशाओं को विजित कर लेता था उसको एक राट कहा जाता था। ठीक है, जो इन चारों दिशाओं को जीत लेता था उसको एक राट विजेता कहा जाता था या, या महापद्मनंद उसको कहा जाता था। ठीक है, बात क्लियर हुई। अब बात करते हैं इनके राज्याभिषेक के बारे में। तो जो राजा का राज्याभिषेक था, इसमें क्या था कि राज्याभिषेक के लिए राजसूय यज्ञ जो होता था वो संपन्न कराना होता था। ठीक है, और जो राजसूय यज्ञ है इसका जो विस्तृत वर्णन है वो शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। ठीक, तो ये बात आपको याद रखनी है कि राजसूय यज्ञ का जो विस्तृत वर्णन है वो हमें कहाँ मिलता है, शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। ठीक, बात क्लियर हो गई। अब राजसूय यज्ञ जो है इसमें सत्रह प्रकार के जल से राजा के अभिषेक का वर्णन किया जाता था, ऐसा कहा गया है। ठीक है, अब इसमें क्या है, एक हमें रत्निन, एक बात हमें याद रखनी है। ये रत्निन क्या है, तो रत्निन होते थे जो राज्य के उच्च पदाधिकारी होते थे। ठीक है, और वो मुख्यतः क्या थे, वो कुलीन वर्ग से संबंधित होते थे। ठीक है, अब शतपथ ब्राह्मण में सर्वाधिक बारह रत्नियों का उल्लेख है। यहाँ फिर शतपथ ब्राह्मण आया, तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। ठीक है, तो शतपथ ब्राह्मण में बारह रत्नियों का उल्लेख है। इसमें जो मुख्य जो हैं हम उनको याद रखते हैं, तो हमें सभी बारह के बारह नहीं याद रखने हैं, हमें कुछ कुछ याद रख लेने हैं, पांच छह। ठीक है, जैसे सेनानी है, जो सेनानी है ये सबसे प्रमुख रत्निन होता था।
ठीक है, वहीं जो पुरोहित है, पुरोहित ये सेनानी के बाद का स्थान इसका था। ठीक है, यानी कि ये इसका स्थान जो है ये दूसरा है, यानी कि ये दूसरा सबसे प्रमुख रत्निन होता था। ठीक है, तीसरा होता था युवराज। अब युवराज से तो आप लोग भली भांति परिचित हैं, युवराज होता था राजा का पुत्र। ठीक है, एक है सूत। सूत क्या होता था? ये राजा का सारथी होता था। ठीक है, अगला है शत्ता। ये होता था प्रतिहारी या द्वारपाल, आप इसको याद रखिए, द्वारपाल होता था। ठीक है, एक होता था संग्रहीता। संग्रहीता कौन होता था? ये कोषाध्यक्ष होता था। तो ये केवल छह आप याद रखिए, आपको बारह के बारह नहीं याद रखने हैं, यदि आपको ये छह याद रह जाएं तो इनसे काम चल जाएगा। ठीक है, बात क्लियर हो गई। इन्हीं छह में से आपको आपके एग्जाम में यदि पूछा गया तो मिल जाएगा। ठीक, आगे हम बात करें, यदि शतपथ ब्राह्मण में ये बात उल्लिखित है कि जो कर होता था वो केवल वैश्य वर्ग ही कर देता था, ये बात आपको याद रखनी है। ठीक है, और इसकी जो मात्रा थी वो एक बटे सोलह भाग होती थी, यानी कि उत्पादन का एक बटे सोलह भाग कर के रूप में दिया जाता था और केवल वैश्य वर्ग ही कर देता था। ठीक है, बात क्लियर। अब वैश्य द्वारा दूसरे भी कर दिए जा सकते, जैसे बलि। ठीक है, तो वैश्य लोग जब बलि कर देते थे तो इसके कारण इसके अन्य नाम पड़ गए। ठीक है, जैसे अन्य स्याद्य इसको कहा गया, तो ये बात आपको याद रखनी जरूरी नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पे सजा का क्या प्रावधान था? तो ब्राह्मणों को मृत्यु दंड नहीं दिया जा सकता था। ठीक है, ये बात याद रखनी है। और अपराध सिद्धि के दो माध्यम होते थे, कई माध्यम थे, दो प्रमुख थे। एक होता था जल परीक्षा और दूसरा होता था अग्नि परीक्षा। ठीक है, तो अपराध सिद्धि के लिए जल परीक्षा और अग्नि परीक्षा प्रचलित थी। जो इसमें फेल हो गया उसको माना गया कि ये दोषी है। ठीक है, और फिर उसके अनुसार उसको सजा दी जाती थी। ठीक, उत्तर वैदिक काल से संबंधित एक फैक्ट आपके लिए बहुत जरूरी है, ये याद रखना है आपको एकदम, कि उत्तर वैदिक काल में जो राजा होता था वो कोई स्थायी सेना नहीं रखता था। ठीक है, यानी कि कोई स्थायी सेना नहीं रखता था। अब सवाल यह आता है तो भाई युद्ध के समय क्या होता था, यदि उसके पास सेना नहीं थी तो युद्ध के समय वो लोग क्या करते थे? तो यहाँ लिखा है कि राजा के पास स्थायी सेना नहीं थी। ठीक है, यानी कि अस्थायी सेना थी। तो होता क्या था कि युद्ध के समय में, समय जब युद्ध हुआ तो कबीले के जवानों को भर्ती कर लिया जाता था। ठीक है, तो जैसे ही युद्ध समाप्त होगा वो लोग वापस अपने कबीले में चले जाएंगे और वो जो कार्य करते थे वो फिर से उसमें लग जाएंगे। ठीक है, यानी कि जब युद्ध होगा तब कबीले से भर्ती हो जाएगी और जब युद्ध समाप्त होगा फिर से उनकी छुट्टी कर दी जाएगी, यानी कि राजा के पास अस्थायी सेना थी। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि उत्तर वैदिक काल में राजा के पास कोई स्थायी सेना नहीं होती थी। ठीक है, अब बात करते हैं सामाजिक जीवन के बारे में।
ठीक है, तो भारतीय सामाजिक व्यवस्था का जो आधार है वो वर्णाश्रम व्यवस्था है, हम लोग जानते हैं। लेकिन एक बात आपको यहाँ ये समझनी है कि वर्ण व्यवस्था की जो नींव थी वो ऋग्वैदिक काल में पड़ चुकी थी, ठीक है, लेकिन ये पूर्ण रूपेण जो स्थापित हुई ये उत्तर वैदिक काल में स्थापित हुई थी। ठीक है, याद रखना है कि नींव तो इसकी ऋग्वेद काल में ही पड़ गई थी, लेकिन यदि देखा जाए तो पूर्ण रूपेण जो स्थापित हुई थी वो उत्तर वैदिक काल में हुई। ठीक है, और वही समाज में चार वर्ण, ब्राह्मण, राजन्य, वैश्य और शूद्र जो थे ये थे। ठीक है, एक बात आपको याद रखनी है कि ऋग्वैदिक काल में सात पुरोहित होते थे। ठीक है, जबकि उत्तर वैदिक काल में इनकी संख्या जो है बढ़कर सत्रह हो गई थी। ठीक, बात क्लियर हो गई। अब जो ये वैश्य वर्ण था, इसकी उत्पत्ति जो थी वो विश्व शब्द से हुई थी। ठीक है, और हमने बात कर ली कि ये समाज का ये इकलौता वर्ग था जो कर देता था। ठीक है, और जो वैश्य लोग थे इनके कर देने के कारण इनको अनस्य बलिकृत कहा गया, जब ये बलि कर देते थे। ठीक है, अन्य स्याद्य इनको कहा गया। ठीक, बात क्लियर हुई। यदि हम बात करें उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की दशा कैसी थी, ठीक, तो स्त्रियों की दशा की बात करेंगे, उससे पहले हम बात कर लेते हैं गोत्र प्रथा के बारे में। ठीक है, गोत्र प्रथा क्या थी, आपने सुना होगा गोत्र के बारे में। तो ये गोत्र प्रथा क्या थी, तो उत्तर वैदिक काल में गोत्र प्रथा स्थापित हुई, पहली बात आपको ये याद रखनी है। ठीक है, इसमें क्या होता था, देखिए जब गोत्र शब्द आया तो इसका मूल अर्थ क्या था, गोष्ठ, यानी कि एक वो स्थान होता था जहां समूचे कुल का गोधन पाला जाता था, जहां सब लोगों की गायें पाली जाती थी। ठीक है, लेकिन बाद में क्या हुआ, इसका अर्थ एक ही मूल पुरुष से उत्पन्न लोगों का समुदाय हो गया। ठीक है, यानी कि फिर क्या स्टार्ट हुआ, फिर हुआ अपने गोत्र से बाहर विवाह करने की प्रथा चल पड़ी। ठीक है, क्योंकि यदि एक ही मूल पुरुष से उत्पन्न माना गया, यानी कि क्या होगा कि भाई बहन हो जाएंगे आपस में, तो भाई बहन की वजह से क्या होगा, उनका विवाह निषिद्ध हो गया। ठीक है, यही प्रथा आज भी चल रही है। आप अपने आसपास देखते होंगे जो विवाह होते हैं उसमें गोत्र का एक महत्वपूर्ण स्थान होता है कि लड़के का गोत्र क्या है, लड़की का गोत्र क्या है। ठीक है, यदि दोनों का गोत्र अलग-अलग है तो शादी होती है। ठीक है, एक ही गोत्र में शादी नहीं होती है। तो ये आज इसका जो अर्थ है, गोत्र शब्द का जो अर्थ है, ये विकृत हो गया है। ठीक, बात क्लियर हो गई। अब यदि थोड़ी सी बात करें कि उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की दशा कैसी थी, तो हमें याद रखना है कि ऐत्रेय ब्राह्मण में पुत्री को ही समस्त दुखों का कारण माना गया है। यानी कि इस बात से क्या समझ में आया कि ऋग्वैदिक काल की अपेक्षा उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की दशा में गिरावट आ गई थी। ठीक है, बात क्लियर हो गई। और शतपथ ब्राह्मण में स्त्री को अर्धांगिनी कहा गया है, ये बात आपको याद रखनी है। ठीक, बात क्लियर। अब बात करते हैं हम आश्रम व्यवस्था के बारे में। ठीक है, तो उत्तर वैदिक काल में आश्रम व्यवस्था स्थापित हुई। आपने नाम सुना होगा Brahmacharya आश्रम, गृहस्थ आश्रम, Vanaprastha आश्रम, सन्यास, तो इनकी चारों की हम बात करने वाले हैं। ठीक है, तो जो Brahmacharya आश्रम होता था ये होता था 25 वर्ष तक।
ठीक है, मतलब इसमें क्या था, इस आश्रम में मनुष्य जो है उसका बौद्धिक विकास, ज्ञान और शिक्षा प्राप्त करना उद्देश्य होता था। तो इसकी जो समय है, इसकी समय सीमा 25 वर्ष रखी गई है। ठीक है, क्योंकि क्योंकि 25 वर्ष तक की उम्र तक क्या करता है, बालक शिक्षा प्राप्त करता है। ठीक है, लेकिन बहुत से ऐसे ब्रह्मचारी होते थे जो जीवन पर्यंत शिक्षा प्राप्त करते थे, तो ऐसे ब्रह्मचारियों को नैष्ठिक कहा जाता था। ठीक, बात क्लियर हुई, नैष्ठिक कहा जाता था। लेकिन जो निश्चित समय तक शिक्षा प्राप्त करते थे, यानी कि जो 25 वर्ष की सीमा है उस तक शिक्षा प्राप्त करने वाले जो ब्रह्मचारी होते थे उनको उपकुर्वाण कहा जाता था, उपकुर्वाण कहा जाता था। ठीक है, ये हुई पुरुषों की बात। अब कुछ कन्याएं भी ऐसी थी, तो कुछ कन्याएं ऐसी थी जो आश्रम में रहकर जीवन भर शिक्षा प्राप्त करती थी, तो उनको ब्रह्मवादिनी कहा जाता था। ठीक है, ये नाम आपके लिए याद है, किसको नैष्ठिक कहा जाता था, किसको उपकुर्वाण कहा जाता था। ठीक है, बात क्लियर हुई। लेकिन जो विवाह से पूर्व तक शिक्षा प्राप्त करने वाली कन्याएं होती थी उनको साध्यो वधु कहा जाता था। ठीक है, जो आश्रम में रहकर जीवन भर शिक्षा प्राप्त करेंगी वो ब्रह्मवादिनी कहलाएंगी, और जो विवाह पूर्व तक शिक्षा प्राप्त करेंगी उनको साध्यो वधु कहा जाएगा। ठीक है, ये ब्रह्मचर्य आश्रम की बात थी। अब हम बात करते हैं गृहस्थ आश्रम के बारे में। ठीक है, तो इसकी जो सीमा समय सीमा है वो 25 वर्ष से 50 वर्ष तक है। ठीक है, और गृहस्थ आश्रम को सभी आश्रमों में श्रेष्ठ माना गया है। ठीक है, ये जो था ये समाज के सभी वर्णों में मान्य था, और इसमें क्या है कि मनुष्य को तीन ऋणों से मुक्ति पानी होती थी। ठीक है, और पांच अपने महायज्ञ करने होते थे, ये एक विधान था। ठीक है, ये विधान था। तो हम वो तीन ऋण कौन से हैं उनकी बात करते हैं पहले तो, कि मनुष्य को ऐसे कौन से तीन ऋण हैं जिनसे उऋण होना होगा, जो मुक्त होना होगा। ठीक है, तो पहला है उसमें ऋषि ऋण। ठीक है, इसमें क्या होगा, इसमें वैदिक ग्रंथों का अध्ययन किया जाएगा। ठीक है, दूसरा है पितृ ऋण, यानी कि पुत्र की उत्पत्ति हेतु। तीसरा है देव ऋण, यानी कि इसमें यज्ञ आदि करवाए जाएंगे। ठीक है, दूसरा है इसमें पंच महायज्ञ, यानी कि गृहस्थ आश्रम में ही पंच महायज्ञ जो थे संपादित किए जाते थे। तो उसमें पहला होता था ब्रह्म यज्ञ या ऋषि यज्ञ भी इसको कहा जाता था। ठीक है, तो इसमें क्या कि वही वेदों का अध्ययन किया जाएगा, और इस यज्ञ के माध्यम से क्या होगा, जो व्यक्ति है वो अपने प्राचीन विद्वान जो ऋषि हैं उनके प्रति अपनी कृतज्ञता, अपना आभार ज्ञापित करता था। ठीक, दूसरा है देव यज्ञ। अब इस देव यज्ञ में क्या जाएगा, तो इस यज्ञ में देवताओं की पूजा की जाएगी और यज्ञ के माध्यम से, पूजा के माध्यम से उन्हें प्रसन्न किया जाएगा। ठीक है, तीसरा है पितृयज्ञ। तो पितृयज्ञ होता था जो हम आज भी देखते हैं कि जो हमारे पूर्वज होते हैं, यानी कि जो हमारे मृत पितृ, आपने नाम सुना होगा, तो इसमें क्या होता था पितृयज्ञ में कि अपने मृत पितरों की शांति हेतु ये किया जाता था। ठीक है, यानी कि इसमें जो तर्पण होता है या श्राद्ध, आपने सुना होगा श्राद्ध, तो वो श्राद्ध जो है वो पितृयज्ञ का ही एक भाग है।
ठीक है, अगला है भूत यज्ञ। तो भूत यज्ञ नाम से स्पष्ट है, इसमें क्या किया जाएगा, इस यज्ञ के माध्यम से भूत प्रेतों को शांत किया जाता था। ठीक है, अगला है मनुष्य यज्ञ या नर यज्ञ। इसका उद्देश्य क्या होता था? इसका उद्देश्य था अतिथियों की सेवा करना। ठीक है, बात क्लियर हो गई। आगे हम बात करते हैं वानप्रस्थ आश्रम के बारे में। ठीक है, तो वानप्रस्थ आश्रम है, इसकी जो समय है वो 50 से 75 वर्ष तक है। ठीक है, इसमें मेनली इसका उद्देश्य क्या होता है? इसका उद्देश्य है कि वानप्रस्थ भौतिक जीवन से मुक्ति पाने का एक साधन है ये। ठीक है, यानी कि जब मनुष्य जो है लौकिक जीवन के कार्यों से मुक्ति पा लेता था तब वह पारलौकिक जीवन की तरफ उन्मुक्त होता था। ठीक, तो ऐसा नहीं है कि वानप्रस्थ आश्रम में आने के बाद व्यक्ति यदि भौतिक जीवन से मुक्ति पा लेता है तो वो समाज से भी कट जाता है, जबकि उसका समाज से संबंध बना रहता है। ठीक है, तो मेनली इसमें क्या है कि इसमें भौतिक जीवन से मुक्ति पाई जाती है वानप्रस्थ आश्रम में। ठीक, अगला है सन्यास। तो सन्यास 75 से 100 वर्ष तक की आयु, आज तो कोई जीता नहीं है इतना, बहुत कम लोग जी पाते हैं। ठीक है, तो सन्यास का अर्थ क्या होता है? सन्यास का अर्थ होता है पूर्ण त्याग करना, यानी कि इसमें मनुष्य क्या करेगा, अपने घर का पूर्ण त्याग कर देगा और उसका उद्देश्य क्या होगा, मोक्ष प्राप्ति के लिए। ठीक, बात क्लियर हो गई। अब बात करते हैं आर्थिक जीवन के बारे में। ठीक है, हमने राजनीतिक की बात कर ली, सामाजिक की बात कर ली, अब बात करते हैं आर्थिक जीवन के बारे में। ठीक, तो उत्तर वैदिक काल में क्या हुआ कि कृषि का महत्व बढ़ गया और पशुपालन जो था वो कम हो गया। ठीक, अब इसका रीजन क्या था, ऐसा क्यों हुआ? तो उत्तर वैदिक काल में आर्यों के जीवन में क्या था कि ऋग्वैदिक काल की अपेक्षा एक अधिक स्थायित्व आ गया था। ठीक है, अधिक स्थायित्व आ गया था। तो जब स्थायित्व आ गया था तो उससे क्या होगा कि कृषि का महत्व बढ़ जाएगा, उनके लिए अपने लिए अन्न उत्पादन करना आवश्यक हो जाएगा। जबकि ऋग्वैदिक काल में क्या था, उनका जीवन में स्थायित्व नहीं था। ठीक है, तो उनके लिए जो पशु थे वो संपत्ति होते थे। ठीक, तो इसलिए ऋग्वैदिक काल में पशुपालन का महत्व अधिक था। ठीक है, वहीं उत्तर वैदिक काल में क्या हुआ कि ऋग्वैदिक काल की अपेक्षा उनके जीवन में अधिक स्थायित्व आ गया, तो पशुपालन का महत्व कम हो गया और कृषि का महत्व बढ़ गया। ठीक है, और इन सब का जो प्रमुख कारण है वो लोहे का प्रयोग है। ठीक है, बात क्लियर। उत्तर वैदिक जो ग्रंथ हैं उनमें लोहे को श्याम अयस कहा गया है या कृष्ण अयस कहा गया है, ये बात आपको याद रखनी है। ठीक है, कि श्याम अयस कहा गया है लोहे को या कृष्ण अयस कहा गया है। ठीक, बात करते हैं अब कृषि के बारे में। तो उत्तर वैदिक काल में जो आर्यों का प्रमुख व्यवसाय था वो कृषि था। ठीक है, अब इस समय क्या है कि अलग-अलग चीजों के लिए कुछ शब्द प्रयोग किए गए हैं। जैसे हल के लिए सीर शब्द का प्रयोग किया गया है, गोबर की खाद के लिए करीश शब्द का प्रयोग किया गया है। ठीक, तो ये शब्द जो हैं ये आप एक बार पढ़ लेना, कोशिश करना कि आप इनको दो तीन बार पढ़ें तो ये आपको याद हो जाए। ठीक है, गोबर के लिए जो गोबर का खाद है उसके लिए करीश, चावल के लिए ब्रह्मी या तंदुल कहते थे, गेहूं के लिए गोधूम कहा जाता था, धान के लिए शाली, उड़द के लिए माश, सरसों के लिए शारी शाखा, गन्ने के लिए इच्छू और सन के लिए क्षण। ठीक है, बात क्लियर हो गई। अब बात करते हैं, एक यहाँ पे नोट लिखा है तो ये महत्वपूर्ण बात है, एक फैक्ट आपको याद रखना है। अब देखिए, जब कृषि का महत्व बढ़ गया तो कृषि की सिंचाई के साधनों की बात आएगी, तो पहली बार अथर्ववेद में नहरों का उल्लेख हुआ है। ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। ठीक, अब यहाँ एक दो फैक्ट और लिखे हैं। क्या है कि तैत्तिरीय संहिता में ऋण के लिए कुशीद शब्द का प्रयोग किया गया है, कुशीद। ठीक है, और जो ऋण देने वाला होता था, जो उधार देने वाला होता था, शतपथ ब्राह्मण में उसे कुशीदिन कहा गया है। ठीक, बात क्लियर। अब कृषि का महत्व बढ़ा तो उत्पादन होगा, उसकी बटाई भी होगी। तो बाट की जो मूल इकाई होती थी वो रत्तिका होती थी मेनली। ठीक है, और द्रोण एक इकाई थी जिसका अनाज मापने के लिए जिसको यूज किया जाता था। ठीक, बात क्लियर हो गई। अब एक बात यहाँ पे फिर नोट लिखा है, तो एक और महत्वपूर्ण बात है कि उत्तर वैदिक आर्य जो थे उन्हें समुद्र का ज्ञान हो गया था। ठीक है, उन्हें समुद्र का ज्ञान हो गया था। ठीक है, अब हम बात करते हैं सूत्रकालीन सभ्यता के बारे में। ठीक, इसका समय जो होगा वो छठी शताब्दी ईसा पूर्व से तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व तक है। ठीक है, मेनली रीजन क्या था कि वैदिक साहित्य को अक्षुण्ण बनाए रखने और संक्षिप्त करने के लिए सूत्र साहित्य की रचना की गई थी। ठीक है, और सर्वप्रथम क्या था कि वैदिक साहित्य का जो विभाजन था वो छह अंगों में किया गया था और इनको वेदांग कहा गया था। ठीक है, तो इस प्रकार के ग्रंथों में यास्क का निरुक्त आपको याद आएगा, हमने यास्क के बारे में बात की है, और महर्षि पाणिनि की अष्टाध्यायी जो है वो प्रमुख है। ठीक है, हम सूत्रकालीन सभ्यता के बारे में कुछ जानते हैं जो हमारे लिए ज्यादा जरूरी है। ठीक है, तो सूत्रकालीन सभ्यता की जानकारी है वो हमें कहाँ से मिलेगी? सूत्र साहित्य से मिलेगी। ठीक है, और इसका जो वर्णन है वो वैदिकोत्तर साहित्य नामक शीर्षक के अंतर्गत किया जा चुका है। ठीक, अब बात करते हैं हम सूत्रकालीन सभ्यता में सामाजिक जीवन के बारे में। ठीक है, तो सूत्रकाल तक आते आते क्या हुआ कि जो वर्ण थे वो जातियों में परिवर्तित हो गए थे। ठीक है, और यहीं पे क्या हुआ कि जातियों का जो आधार था वो कर्म न होकर जन्म हो गया था। ठीक है, यानी कि जो अंतर्वर्ण विवाह होते थे, जो खान पान होते थे, अब उन पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। और जो प्रथम तीन वर्ण थे यानी कि ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, इनको एक साथ में द्विज कहा गया था। ठीक है, द्विज कहा गया था। तो सीधी सी बात है, ये तीन वर्ण आ गए, यानी कि शूद्र जो थे उनको अलग माना गया।
ठीक है, अब शूद्र जो होंगे वो दो प्रकार के शूद्र पाणिनि ने बताए हैं, एक होते हैं निर्वासित यानी कि जो नगर के बाहर रहते हैं, एक होते हैं अनिर्वासित जो नगर की सीमा में रहते हैं। ठीक है, तो जो निर्वासित शूद्र हैं वो अस्पृश्य हो जाएँगे। ठीक है, यानी कि क्या बात समझ में आई कि सूत्र काल से ही अस्पृश्यता का उदय हुआ। ठीक है, बात क्लियर हो गई, सूत्र काल से ही अस्पृश्यता का उदय हुआ, ये बात आपको याद रखनी है। ठीक, बात क्लियर। अब हम बात करते हैं कि विवाह, जो गृह सूत्र है उसमें देखिए विवाह के आठ प्रकार बताए गए हैं। जो विवाह है एक पवित्र संस्कार माना जाता था। ठीक है, तो आठ प्रकार प्रकार के विवाहों का वर्णन है गृह सूत्र में। ठीक, अब ये आठ कौन कौन से हैं एक बार हम जल्दी जल्दी देख लेते हैं। पहला है ब्रह्म विवाह। तो ये जो ब्रह्म विवाह है, एक तो ये सबसे उत्तम प्रकार का विवाह होता था। इसमें क्या होता था कि पिता जो था, जो लड़की का पिता होता था, वो वर को यानी कि जिससे शादी करेगा उस लड़के को घर बुलाकर अपनी कन्या सौंप देता था। ठीक है, जैसे आज का जो विवाह है वो इसी रूप में समापन किया जाता है। ठीक है, तो ये जो विवाह है ये अधिक प्रचलित था। ठीक, जैसा आज का विवाह है उसको ब्रह्म विवाह के संदर्भ में आप याद रख सकते हैं। ठीक है, दूसरा है दैव विवाह। अब इस विवाह में क्या होता था कि जो कन्या का पिता है वो एक यज्ञ का आयोजन करता था। ठीक है, और जो ब्राह्मण यज्ञ का संपादन करता था अंत में उसे अपनी कन्या का दान दे देता था। ठीक, तीसरा होता था प्रजापत्य विवाह। अब ये प्रजापत्य विवाह क्या है कि इसमें क्या होता था कि कन्या का जो पिता है वो वर को कन्या प्रदान करते हुए यह आदेश देता था कि दोनों साथ साथ मिलकर अपने कर्तव्यों का निर्वाह करें। ठीक है, यानी कि एक प्रकार से ये क्या हुआ, तो एक प्रकार से ये जो विवाह है इसमें पिता जो है लड़की का वो वर से एक प्रकार की वचनबद्धता प्राप्त कर लेता है। ठीक है, कि दोनों जो हैं अपने कर्तव्यों का निर्वाह करेंगे। ठीक है, अगला होता था असुर विवाह। असुर विवाह क्या है, यह विक्रय विवाह था, मतलब इसमें कन्या का जो पिता होता था वो वर से एक मूल्य लेकर कन्या उसको बेच देता था। ठीक है, कहीं ना कहीं ये आज भी समाज में प्रचलित है। ठीक है, तो अब आपको क्या है, जब आप कहीं पे शादी देखें तो आपको ये बोलना है कि ये ब्रह्म विवाह हो रहा है। ठीक है, कहीं पे आपको पता चले कि कहीं पे ऐसे लड़कियाँ, एक पिता ने अपनी बेटी को पैसे लेकर शादी की है तो वो असुर विवाह है। ठीक है, एक है अगला गंधर्व विवाह। अब गंधर्व विवाह क्या होता था, ये भी प्रचलित है आज भी। ये एक प्रेम विवाह था, लव मैरिज था। इसमें क्या होता था कि माता पिता को जानकारी नहीं होती थी। ठीक है, तो अभी ये गंधर्व विवाह जो है आज भी है, लव मैरिज आज भी होती है जिसमें माता पिता को जानकारी नहीं होती है। ठीक है, अब यहीं से क्या था कि जो गंधर्व विवाह है इसका ही एक रूप है स्वयंवर।
ठीक है, जिसमें क्या कि जो कन्या का पिता है वो स्वयंवर आयोजित करता है, जिसमें लड़की जिसके गले में माला डाल देगी उससे उसकी शादी हो जाएगी। स्वयंवर यानी कि स्वयं की इच्छा से वर का चुनाव करना। ठीक है, तो गंधर्व विवाह का ही एक रूप है स्वयंवर। अगली बात है राक्षस विवाह। अब राक्षस विवाह क्या है? इसे अपहरण विवाह भी कहा जाता है। ठीक है, यानी कि अपहरण कर लिया जाएगा कन्या का और फिर उससे शादी कर ली जाएगी। तो क्षत्रियों में राक्षस विवाह को मान्यता प्राप्त है। ठीक है, अगला है पैशाच विवाह। इसमें क्या होता था कि जबरदस्ती की से शादी कर लेना या बलात्कार करने के बाद उससे शादी करना। ठीक है, तो ये विवाह का सबसे निकृष्ट रूप था, पैशाच विवाह। ठीक है, अंतिम है आर्ष विवाह। अब आर्ष विवाह में क्या होता था कि इसमें कन्या का जो पिता है वो एक धर्म कार्य करने के लिए क्या करता था, वर से एक गाय या एक बैल या इनकी एक जोड़ी, या तो एक गाय ले लेगा या बैल लेगा या इनकी एक जोड़ी लेगा और उसको क्या करेगा, वर के साथ कन्या का विवाह कर देगा। ठीक है, यानी कि एक धार्मिक कार्य के लिए वर से क्या किया जाएगा, या तो एक गाय ले ली जाएगी या बैल या इनकी एक जोड़ी ले ली जाएगी। ठीक है, और उसके बाद क्या होगा कि वर के साथ कन्या का विवाह कर दिया जाएगा। ठीक, उम्मीद करता हूं कि आपको ये समझ में आया होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं महाकाव्य काल की तरफ। तो जब हम महाकाव्य काल की बात करते हैं तो आपको रामायण और महाभारत ये दोनों एकदम से ध्यान में आते होंगे। ठीक है, तो रामायण की यदि बात करें, वैसे मेनली सब चीज़ें आपको लगभग इसके बारे में पता होंगी। तो रचयिता महर्षि वाल्मीकि हैं, मुझे बताने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। और इसका जो अंतिम संकलन है वो 400 ईस्वी के आसपास हुआ था और 400 ईस्वी के आसपास ही महाभारत का अंतिम संकलन हुआ था। ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। तो रामायण जो है इसे भारत का आदि महाकाव्य भी माना जाता है। ठीक है, और जो वाल्मीकि होंगे तो उनको आदि कवि कहा जाएगा। ठीक, अब जो रामायण है इसे चतुर्विंशति सहस्री संहिता भी कहा जाता है। ठीक है, तो क्या आदि महाकाव्य भी कहा जाता है और चतुर्विंशति सहस्री संहिता भी कहा जाता है। ठीक है, आपके लिए याद रखना ये जरूरी है कि रामायण का तमिल भाषा में पहली बार जो अनुवाद था वो चोल शासक कुलोतुंग तृतीय के समय में कवि कंबन ने किया था। तो एक तो कंबन आपको याद रखना है, दूसरी बात चोल शासक के समय में हुआ था, ये बात याद रखनी है। तीसरी बात कौन थे वो शासक, कुलोतुंग तृतीय। ठीक है, अगली बात यह है कि रामायण का बंगला भाषा में अनुवाद जो था वो सर्वप्रथम कृत्तिवास ने बारबक शाह के समय में किया था। तो कृत्तिवास आपको याद रखना है, बारबक शाह आपको याद रखना है। ठीक है, और 20वीं शताब्दी में इसका तमिल भाषा में जो अनुवाद था वो रामस्वामी नायकर या पेरियार जिनको कहा जाता है उन्होंने किया था। उसका नाम रखा था इन्होंने सच्ची रामायण। ठीक है, तो पेरियार साहब जो हैं ये इस वर्ष चर्चा में भी थे। तो पेरियार साहब ने दक्षिण भारत में जो कार्य किए थे आप उनके बारे में एक बार गूगल कर लीजिए, क्योंकि न्यूज़पेपर में ये मुद्दा काफी हाईलाइट इस बार रहा था। पेरियार साहब काफी चर्चा में आए थे। ठीक है, ये हुई रामायण की बात। अब बात करते हैं महाभारत के बारे में।
ठीक है, तो इसका जो संकलन है महर्षि देवव्यास ने किया था, ये भी 400 ईस्वी के आसपास पूर्ण हुआ था अंतिम रूप से। ठीक है, अब प्रारंभ में क्या था कि Mahabharata में केवल 8800 श्लोक थे। ठीक है, और तब इसे जय संहिता कहा जाता था। ठीक है, इसका अर्थ है विजय संबंधी ग्रंथ, जो जय संहिता है इसका अर्थ होता है विजय संबंधी संग्रह ग्रंथ। ठीक है, बाद में जो है वो श्लोकों की संख्या बढ़कर चौबीस हजार हो गई, तब इसे भारत कहा गया। ठीक है, क्योंकि इसमें क्या है, प्राचीनतम वैदिक जन जो भरत के वंशज हैं उनकी कथा है। ठीक है, और अंततः क्या हुआ कि इसमें एक लाख श्लोक हो गए। ठीक है, और तब इसे Mahabharata कहा गया। ठीक है, Mahabharata जो है ये विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य है। ठीक है, बात क्लियर। Mahabharata में कुल 18 पर्व हैं और इसमें से हमें 18 पर्व में से जो हमें याद रखना है वो है पर्व छठा। इसमें क्या है, इसको भीष्म पर्व कहा जाता है। ठीक है, छठे पर्व को भीष्म पर्व कहा जाता है। हमें इसलिए याद रखना है क्योंकि छठे पर्व का जो भाग है वो गीता है। ठीक है, और गीता में ही सर्वप्रथम अवतारवाद का उल्लेख मिलता है। ठीक है, अगली बात इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि Mahabharata का तमिल भाषा में सर्वप्रथम अनुवाद जो था वो पेरुंदवनार ने किया था। ठीक है, पेरुन देवनार साहब इन्होंने किया था। ठीक है, और इसको भारतम नाम से जाना जाता है। ठीक, अगली बात, बंगला भाषा में जो अनुवाद था वो अलाउद्दीन नुसरत शाह के समय में हुआ था। ठीक है, तो ये बातें आपको याद रखनी है। वैदिक संस्कृति जो हमारा चैप्टर है वो समाप्त हो गया है। ठीक है, तो अपने इंडेक्स के अनुसार हम चल रहे थे और हमने जो आठ चैप्टर चुने थे उसमें से हम छह पढ़ चुके हैं। अब हम अगला पढ़ेंगे संगम युग और उसके बाद में हड़प्पा सभ्यता। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो अब आपका एक दायित्व ये बनता है कि आपको सारी चीज़ें रिवाइज कर लेनी है। क्यों? क्योंकि बहुत जल्द हम एमसीक्यू स्टार्ट करने वाले हैं Ancient History of India के। ठीक है, अब एमसीक्यू कैसे होंगे वो एक बार मैं आपको बता देता हूँ कि उसमें शुरुआत में क्या होगा, बहुत आसान आसान क्वेश्चन होंगे जो स्टेट पीसीएस में पूछे जाते हैं। ठीक है, और उसके बाद धीरे धीरे यूपीएससी के लेवल की तरफ बढ़ा जाएगा। ठीक है, मेरी कोशिश ये होगी कि हर चैप्टर के 200 से 250 एमसीक्यू सॉल्व कर लिए जाएं। ठीक है, तो जब आप आठ चैप्टर के 200 से 250 एमसीक्यू सॉल्व कर लेंगे तो आप अंदाज़ा लगाइए कि लगभग सब टॉपिक जो हैं आपके कवर हो जाएंगे। ठीक, बात क्लियर हुई। और ऐसा नहीं है कि सारे क्वेश्चन जो बनेंगे वो वही होंगे जो आपने नोट्स में पढ़ा है। ठीक है, कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होंगे जो आपको नोट्स में नहीं मिलेंगे, तो उनके लिए आपको क्या करना होगा, उनके लिए आपको खोजबीन करनी होगी। ठीक है, तो आप खोजिएगा, यदि आपको नहीं मिले तो आप कमेंट करके बताइएगा, उसके बाद में हम उसको बता देंगे। ठीक है, एक अगली बात इंपॉर्टेंट ये है कि बहुत जल्द हम पॉलिटी भी शुरू करने वाले हैं और मॉडर्न इंडिया जो हमने ख़त्म किया है उसके भी हम एमसीक्यू करने वाले हैं। ठीक है, तो आपसे उम्मीद बस ये रहेगी कि आप पॉलिटी का जब हम इंट्रो डालेंगे तो उस पर अपना रेस्पॉन्स दर्ज कराइएगा। यदि रेस्पॉन्स मिलेगा तो पॉलिटी आगे कंटिन्यू होगी, जैसे हमने Ancient History of India किया है, जैसे हमने art and culture किया था, उसी प्रकार से। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि आज की क्लास आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करना, यदि कोई डाउट है तो कमेंट करके बता सकते हैं। यदि आप पहली बार क्लास देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करना ताकि आप कंटिन्यू देख पाएँ। मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.